बीते दिन एक चर्चित मीडिया हाउस की अवार्ड सेरिमनी हुई जिसमें बी टाउन के बड़े बड़े सितारे पहुँचे इन सितारों में नाम रवीना टंडन शिलपाशेटी अनन्या पांडे जानवी कपूर फरहान अक्तर कपल शर्मा जैसे सितारों का नाम शुमार था वहीं इस अवार्ड फॉंक्शन में इर्फान खान के बेटे बाबिल खान भी नजर आए मोस्ट स्टाइलिश अवार्ड से बाबिल खान की जो वीडियो सामने आई उसमें किसी ने बाबिल को तो देखा ही नहीं उफ बाबिल के साथ इतना अन्याय हो रहा है असल में बाबिल के पीछे एक मोडल खड़ी नजर आ रही है ये मोडल सुटा पीती दिखाई थी बस फिर क्या था लोगों का ध्यान बाबिल को छोड़ कर पीछे वाली लड़की पर चला गया उसके बाद इस मोडल के लिए लोगों के मज़ेदार कमेंट्स वाइरल हुए पीछे वाली लड़की को नोटिस करना था या बाबिल को ये पीछे दीदी सुटा लगा रही है उस पर ही फोकस है बाबिल का तो सिर्फ नाम है पीछे वाली को देख रहे है हम तो क्या लग र पापलिक करने लगी सिर्फ उसी मोडल की चर्चाए वेल इस मोडल को बॉलेवुड इंदस्ट्री में अपना लख आजमाना चाहिए सोचिए बिना बॉलेवुड में आए अगर इसकी चर्चाए बाबिल से ज्यादा हो रही है तो बॉलेवुड में आने के बाद ये मोहतर कर्मा तो आग लगा देंगी वी थिंक दिस मॉडल हाज अब्राइट फूचर आहेड फाइनल काट निवस्टेस्ट्री